आज हम बात करने वाले हैं अगर आपके Redmi या फिर MI के फोन में incoming call शो नहीं हो रहा है तो इस problem को कैसे ठीक करें तो यहाँ पर आपके फोन पर call आता है तो यहाँ पर आपके फोन की display पर शो नहीं होता है तो इस problem को ठीक करने के लिए आप अपने फोन में settings को open करिए settings को open करके नीचे आईए नीचे आकर आपको मिलेगा एक apps का option apps पर किलिक करिए apps पर किलिक करके ऊपर manage apps पर किलिक करिए उसके बाद आपके फोन के सारे application यहाँ पर आ चुके हैं अब यहाँ पर एक search का option आएगा इस पर किलिक करिए उसके बाद type करिए phone तो phone सर्च करने के बाद आएगा phone services एक option आएगा phone फोन पर आप किलिक करिए किलिक करके नीचे force stop पर किलिक करिए ओके करिए उसके बाद storage का option आएगा storage पर किलिक करिए नीचे clear data पर किलिक करिए clear all data पर किलिक करिए ओके करिए back आईए नीचे आईए नीचे आकर आपको यहाँ पर मिलेगा notification इस पर आप किलिक करिए किलिक करके ऊपर आपको मिलेगा show notification या फिर allow notification अगर आपका यह option चालू नहीं है तो इस option को आप चालू करिए और अगर आपका पहले से चालू है तो यह जो नीचे option आ रहे हैं अगर आपके यह चालू नहीं है तो इन options को चालू करिए तो चार से पाँच आप्शन हो सकते हैं तो सारे आप्शन्स को चालू करिए उसके बाद बैक आईए फिर से बैक आईए फोन सर्विसेस पर किलिक करिए फोन सर्विसेस पर किलिक करिए नीचे फोर्स स्टॉप पर किलिक करिए ओके करिए storage पर क्लिक करिए और नीचे clear all data पर क्लिक करके ok करिए उसके बाद back आईए फिर से back आईए यहाँ पर उपर cancel करिए इतनी settings करने के बाद अब यहाँ पर आपका call डिस्पले पर show होना शुरू हो जाएगा और अगर आपकी problem ठीक नहीं होगी तो यहाँ पर उपर right side में 3 dot पर क्लिक करिए 3 dot पर क्लिक करके reset app preferences पर क्लिक करिए उसके बाद नीचे reset apps पर क्लिक करिए तो यह करने से कोई आपका data delete नहीं होगा तो इस पर क्लिक करके apps को reset करिए कोई app आपका कोई data delete नहीं होगा देख सकते हैं you will not loss any app data तो हमने पहले से कर लिया है तो यहां पर इसे कैंसल करेंगे तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को ठीक करें वीडियो पसंदाई वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें